Hello everyone, welcome back to my channel. और ये मैं जो वीडियो शेयर कर रही हूँ ये travel ब्लॉग है। यहाँ से ब्लॉग मेरा स्टार्ट होता है। हम लोग पिछले साल गए थे एंड you know मैंने ये वीडियो डाला नहीं क्योंकि मैं जब अपना व्हाट्सअप और वीडियो सारे चेक कर रही थी तो मुझे ये मिला ये वीडियो, तो मैंने सोचा क्यों ना शेयर किया जाए अपना ये travel ब्लॉग। अगर आप अफ्रीका में कहीं भी जाते हैं घूमने के लिए, आपको you know कम से कम मतलब होटल बुक करना ही पड़ेगा दो तीन दिन चार दिन के लिए, तो सारे एक्सपेंस हो जाते हैं near about one lakh rupees.
चलो।
So मतलब एक हज़ार डॉलर आपको लगता है एक्सपेंस अगर आप जाते हैं कहीं भी इधर, अगर आप चार दिन पाँच दिन के लिए।
लेट हो रहा है बेबी।
तो हम लोग गए थे तो you know five six days के लिए गए थे। और ये जो you know place है काफ़ी ही kishoroo, ये kishoroo प्लेस है, काफ़ी खूबसूरत प्लेस है। हम लोग तो मतलब ना मैं मेरे को बिलीव नहीं हो रहा था कि माय गॉड ऐसे भी मतलब पहाड़ के ऊपर रोड है और काफ़ी ब्यूटीफुल प्लेस था। मैं तो अभी भी मिस करती हूँ, मुझे एक बार और जाना है। इन केस क्या हुआ ना कि जब हम लोग जिस होटल में जाना था वो होटल हमने मीन्स हमने दूस, दूसरे रास्ते से हम जाने लगे और उसके बाद हम जब अंदर जा रहे थे तो हमें पता ही नहीं चला था, गूगल के थ्रू जा रहे थे, इवन कॉल भी किए थे तो उन लोग वो लोग बता रहे थे एक्चुअली ये भी रोड जाता है you know उस होटल के पास, बट द ये रूट जो है बहुत लंबा रूट है। तो हम लोग you know इस रूट से निकले और काफ़ी इंजॉय करते हुए गए। काफ़ी खूबसूरत प्लेस है। ऐसा लग रहा था कि ना हम लोग धीरे धीरे you know round round एकदम हिल के ऊपर जा रहे हैं और डेफिनेटली वैसे ही जा रहे थे हम। और काफ़ी ऊंचा you know ऊंचाई पे जाके नीचे देख रहे थे तो इतना डर लगता डर लग रहा था कि पूछिए मत, बट बहुत ही खूबसूरत व्यू था। और यहाँ के लोगों की ये जो घर है ना वो पहाड़ के ऊपर होते हैं, तो इनके घर गांव जो भी है ना village पहाड़ के ऊपर आप देख सकते हैं वीडियो में, मतलब इतना खूबसूरत है इन लोगों का घर village जो भी आप बोलिए। हमारा आ, हमारा जो घर होता है गांव में इस तरह नहीं होता है, इनके जो घर होते हैं ये ये इस तरह होते हैं। फाइनली तब हम लोग होटल पहुँचे और पूरे दिन हम लोग पहाड़ के ऊपर घूमते रहे घूमते रहे। फिर शाम हो गई तो हम लोग होटल पहुँचे।
एंड वहाँ पे खाना खाए, डिनर ऑलरेडी वो लोग बना के रखे हुए थे और उनको मालूम मालूम था कि इंडियन है तो इंडियन फ़ूड बना के रखे हुए थे। तो फिर हम लोगों ने काफ़ी घूमा और ये ब्लॉग मैं इसलिए शेयर करना चाहती हूँ क्योंकि अगर <coughs> कहीं भी आप जाएँ अफ्रीका में, कहीं भी आप कंपाला युगांडा में, कहीं भी ईस्टर्न युगांडा जाएँ, यह काफ़ी खूबसूरत प्लेस है। I can't you know tell you. अगर आपको देखना है जाना तो जाइए। और पहली चीज़ तो मुझे बहुत बेस्ट एक्सपीरियंस मिला कि जब भी मैं ब्रीदिंग ले रही थी ना, मुझे बहुत ही you know लग रहा था ना प्योर जो ऑक्सीजन होता है ना वो मिल रहा है। ब्रीदिंग इतनी फ्रेश, कभी भी मतलब ऐसा लग रहा था कि मतलब ऑक्सीजन को फील कर रहे हैं, इतना fresh and you know natural oxygen जो कि मिल रहा था, स्मूथ एयर, मतलब ऐसा लग रहा था ना कि इधर से मैं जाऊँ नहीं। मैं तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि पूरी रिटायरमेंट के बाद ना पहाड़ पे ऐसे ही आके घर बनाओ। मैं अपने हस्बैंड को बोला भी कि रिटायरमेंट के बाद ना ऐसे ही पहाड़ पे हम लोग जाएँगे, घर बनाएँगे और ऐसे ही रहेंगे, क्योंकि ये जो वादियाँ है ना इसमें तो पूछिए मत, पता ही नहीं चलता है कि दिन कब है और रात कब है। तो आप भी ट्राई करें और प्लीज़ आप भी घूमें। ये मेरा छोटा सा ब्लॉग है, मैं ऑलरेडी ब्लॉग शेयर कर चुकी हूँ। आपको अगर डिटेल्स देखना है तो आप मेरे वीडियो में जाके विजिट करें। मैं ऑलरेडी वहाँ पे सारे प्लेसेस पे, जितने प्लेसेस पे, जितने जगह मैं घूमने गई वह उतनी प्लेसेस की वीडियो अपलोड किया है। तो कबाले गई वहाँ का है वीडियो, ये कबाले का सीन है। और <clears throat> बिवेंडी गई वहाँ का है, गोरिल्ला इंटरनेशनल पार्क गई वहाँ का है। तो हर जगह का मैंने वीडियो अपलोड किया है, मेरे यूट्यूब चैनल पे है। अगर आपको डिटेल्स में जानना है तो आप जाके वहाँ पे वॉच करें और देखें। और ये मेरा फेवरेट प्लेस है। और आप यहाँ पे you know book कर सकते हैं travel से, और आप अकेले भी जा सकते हैं, सेफ्टी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हर जगह आपको सेफ you know feel होगा। यहाँ पे जो भी प्लेसेस हैं सेफ प्लेसेस हैं। तो ये है हमारा ब्लॉग, travel ब्लॉग। काफ़ी you know बहुत ही you know beautiful experience रहा इस प्लेसेस का। और मैं तो आज भी you know अगर दोबारा चांस मिले तो मैं फिर जाऊँ और फिर से मैं विज़िट करूँ और उन प्लेस को प्लेसेस को you know जाके इंजॉय करूँ। You know greenery, natural things है जो कि काफ़ी खूबसूरत है।
मुझे तो बहुत अच्छा लगा। मुझे तो छोटे छोटे घर जो दिख रहे थे इन लोकल लोगों की, वो तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा यार। बहुत ही खूबसूरत प्लेस है। एक बार आप भी जाइए और विजिट कीजिए और देखिए, काफ़ी खूबसूरत प्लेस है और इन्जॉय कीजिए। और यूँ ही मेरे सब्सक्राइबर आप मुझे सपोर्ट करते रहें ताकि मैं अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूँ आपके सामने और आप देखते रहें। तो ये है हमारा अफ्रीका का ब्लॉग, travel ब्लॉग। काफ़ी खूबसूरत एक्सपीरियंस रहा। आज भी फीलिंग बहुत अच्छी आती है जब भी याद करते हैं वो travel ब्लॉग और विजिट प्लेसेस पे। बहुत खूबसूरत प्लेस है, प्लीज़ जाके आप देखिए। अफ्रीका मीन्स ग्रीनरी और natural, Africa means nature. So please go and check and visit the places and my YouTube channel पे भी है, हर जगह मैंने वीडियो अपलोड रख करके रखा है यूट्यूब पे। तो तब तक के लिए बाय बाय और अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें, आसपास लोगों का ख्याल रखें और हैप्पी रहें। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।